हेलो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Activity Based Costing के साथ। कोई ये नया चैप्टर नहीं है, इसकी मेजॉरिटी चीज़ें हम ऑलरेडी अपने लास्ट चैप्टर ओवरहेड्स के अंदर पढ़ चुके हैं। देखिए, बेसिकली मैं आपको एक छोटा सा ओवरव्यू देता हूं कि इस चैप्टर के अंदर एग्जैक्टली आपको पढ़ना क्या है। देखिए, आपने लास्ट चैप्टर के अंदर ओवरहेड रिकवरी के लिए देखा था कि we have the machine hours, we have the labour hours, जिसके बेसिस पे हम अपनी ओवरहेड्स की रिकवरी करते हैं। देखिए, हमारा जो ट्रेडिशनल कॉस्टिंग सिस्टम है, जो ट्रेडिशनल सिस्टम है कॉस्टिंग का, उसके हिसाब से होता क्या था कि सपोज हमारे पास, बड़ा छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, दो डिपार्टमेंट्स हैं, डिपार्टमेंट ए और डिपार्टमेंट बी। अब डिपार्टमेंट ए के सपोज ओवरहेड्स आए एक लाख रुपए, डिपार्टमेंट बी के हमारे ओवरहेड्स आए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो one lakh plus twenty five thousand कितना हो गया आपका, one lakh twenty five thousand rupees, ये आपका ओवरहेड अमाउंट है। अब सपोज ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अपनी रिकवरी करती है लेबर आवर्स के बेसिस पे, ठीक है, और जो टोटल लेबर आवर्स एस्टिमेटेड है वो है टेन थाउजेंड लेबर आवर्स। तो पर आवर रिकवरी रेट आ गया one lakh twenty five thousand divided by ten thousand, which comes out to be rupees twelve point five per hour या पर लेबर आवर, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी रिकवरी करते हैं, जो अभी आपने मेरे साथ लास्ट चैप्टर ओवरहेड्स के अंदर सीखा। लेकिन Activity Based Costing System के अंदर हम ओवरहेड की रिकवरी तो करते हैं, लेकिन हर डिपार्टमेंट की रिकवरी करते हैं on the basis of major factor. अब मेजर फैक्टर क्या है, बड़े ध्यान से समझिएगा। सपोज जो आपका डिपार्टमेंट ए है, बड़े ध्यान से समझिएगा, वहां आपके ओवरहेड्स आते हैं एक लाख रुपए। डिपार्टमेंट बी है, उसमें आपके ओवरहेड्स कितने आ रहे हैं, पच्चीस हजार रुपए, ठीक है। अब सपोज डिपार्टमेंट ए जो है वो बेसिकली आपका लेबर इंटेंसिव है, मतलब वहां लेबर ज्यादा है, और जबकि डिपार्टमेंट बी जो है आपका वो कैपिटल इंटेंसिव है, मतलब वहां पर जो है आपकी बेसिकली मशीन्स जो हैं वो ज़्यादा यूज़ होती हैं। समझ में आई बात? तो हम क्या करते हैं, Activity Based Costing के अंदर दोनों को मर्ज करके एक सिंगल रिकवरी रेट नहीं निकालते। हम डिपार्टमेंट ए, हमने देखा कि यार ये लेबर इंटेंसिव है, तो हमने यहाँ पर बेसिकली लेबर आवर्स के बेसिस पर अपनी रिकवरी करी कि हमने कहा कि भैया डिपार्टमेंट ए के जो ओवरहेड्स हैं वो हम लेबर आवर्स के बेसिस पे रिकवर करेंगे। अब यहाँ पर जो है वो सपोज हमारे एट थाउजेंड लेबर आवर्स जो है वो यूज होते हैं, ठीक है। तो हमने डिपार्टमेंट ए का एक रेट निकाला वन लाख डिवाइडेड बाय एट थाउजेंड करके, जो कि हमारा आया ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। और हमने देखा डिपार्टमेंट बी हमारा कैपिटल इंटेंसिव है, मशीन ज़्यादा यूज़ होती हैं और वहाँ पर हमारे मशीन आवर्स जो हैं वो लगते हैं अप्रॉक्स टेन थाउजेंड, ठीक है। तो हमने इसका एक अलग रेट निकाला पच्चीस हज़ार डिवाइडेड बाय टेन थाउजेंड करके, that comes out to be two point five, ठीक है। तो हम अपने पर लेबर आ रहा है ये और यहाँ पर आपका पर मशीन आ रहा है। तो बेसिकली Activity Based Costing के अंदर बेटा हम डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट अलग अलग तरीके से, जिनको हम कॉस्ट ड्राइवर्स भी बोल सकते हैं, उनके बेसिस पे हम अपनी रिकवरी करते हैं। तो देखिए जरा, कॉस्ट एसरटेनमेंट, डायरेक्ट कॉस्ट होती है तो सीधे प्रोडक्ट कॉस्ट में चला जाता है। इनडायरेक्ट कॉस्ट जो है उसको हम एलोकेट करते हैं। अब एलोकेशन या तो ट्रेडिशनल कॉस्टिंग के बेसिस पे हो सकता है या activity based costing. Traditional costing के अंदर हमने देखा मशीन आवर के बेसिस पे या लेबर आवर्स के बेसिस पे हम करते हैं, जबकि Activity Based Costing के अंदर हम इसे करेंगे on the basis of cost driver. Cost driver का मतलब हर डिपार्टमेंट का जो एक यूनिक फैक्टर है उसके बेसिस पर हम अपनी रिकवरी करेंगे। मैं लिख देता हूं ये बात। देखिए, recovery of overhead of every department on the basis of unique factor. बहुत सिंपल है, कुछ भी इसमें नया सीखने वाला नहीं है। मैं एक क्वेश्चन अब आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। फ्री फंड के ये आपके आठ से बारह नंबर हैं जो आपको एग्जाम में मिलते हैं। तो चलिए एक क्वेश्चन इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। देखिए, ABC limited is a multi product company manufacturing three products A, B और सी। तीन तरह के प्रोडक्ट्स वो बना रहे हैं जिसकी बजटेड कॉस्ट आपको उन्होंने बताई है। प्रोडक्शन ए के वो बना रहे हैं चार हज़ार यूनिट्स, बी के तीन हज़ार यूनिट्स, सी के सोलह सौ यूनिट्स। बड़े रिलैक्स होके सुनिए। Resources, direct material four K G direct material लगता है ए को बनाने में, सिक्स के जी और यहाँ पर थ्री के जी। डायरेक्ट लेबर की बात करें तो मिनट्स में इंफॉर्मेशन गिवन है, थर्टी मिनट्स लगते हैं ए की एक यूनिट बनाने में, फोर्टी फाइव मिनट्स लगते हैं बी की एक यूनिट बनाने में और सिक्सटी मिनट्स लगते हैं सी की एक यूनिट बनाने में। The budgeted direct labour rate was rupees ten per hour and the budgeted material cost was rupees two per KG. Production overhead were budgeted at ninety nine thousand four fifty. जो प्रोडक्शन ओवरहेड्स एस्टिमेट किए गए वो थे ninety nine thousand four fifty and were observed to production system using the direct labour hour rate. और उसको हम रिकवर कर रहे हैं डायरेक्ट लेबर आवर रेट के बेसिस पर। ABC limited followed an absorption costing system. Absorption costing system का मतलब क्या है? ट्रेडिशनल कॉस्टिंग सिस्टम जो आप नॉर्मल फॉलो करते हैं, मतलब जो ओवरहेड्स की रिकवरी आप लेबर आवर्स के बेसिस पे कर रहे हैं उसको वो बोल रहा है absorption costing system.
जबकि ABC limited is now considering to adopt ABC system, activity based costing system पे वो जाना चाहते हैं, जिसके अंदर हर डिपार्टमेंट के अंदर जो यूनिक फैक्टर है उसके बेसिस पर रिकवरी की जाएगी। उसके लिए उन्होंने कुछ आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन दी है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। अभी मैं इस एडिशनल इंफॉर्मेशन को नहीं पढ़ रहा क्योंकि मैं आपको जो मेन फैक्टर बताना चाह रहा हूँ ध्यान से देखिए जरा। अभी इसको हम थोड़ा सा लेटर ऑन स्टडी करते हैं। Prepare a statement for management showing the unit cost and total cost of each using absorption costing system. Prepare a statement of management showing the product cost of each product using ABC approach. हमेशा एग्जाम में आप देखेंगे क्वेश्चन इसी तरीके का आएगा। वो कहेगा कि आप अगर हम ट्रेडिशनल कॉस्टिंग सिस्टम अपना फॉलो करते हैं तो हमारी प्रोडक्ट कॉस्ट क्या आती है, ABC System अगर हम फॉलो करते हैं तो हमारी क्या प्रोडक्ट कॉस्ट आती है, ये आप जो है वो अलग अलग निकालिए। देखिए ये सेम चैप्टर सीए फाइनल के अंदर भी है और वहां पर भी सेम एकदम एब्सोल्युटली क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, कुछ भी इसके अंदर टेक्निकल नहीं है। मैं अभी आपको जितना हमने क्वेश्चन पढ़ा है इसके बेसिस पर हम एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग सिस्टम के हिसाब से अपनी कॉस्टिंग तैयार करते हैं। ध्यान से देखिएगा। देखिए मैंने स्टेटमेंट बना ली है, statement showing costing as per absorption costing system. Particular तीन प्रोडक्ट हैं एबीसी और direct material, direct labour, production overheads. बड़ा सिंपल है। देखिए प्रोडक्ट ए कितना डायरेक्ट मटेरियल लगता है, फोर के जी, और पर केजी जो मटेरियल कॉस्ट है वो कितनी है, दो रुपये पर केजी आप देख सकते हैं। तो फोर इंटू टू कितना हो गया, आठ, यस और नो, फोर के जी और दो रुपये पर केजी है तो ये आपका आ गया आठ रुपये, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपका सिक्स के जी लगता है, तो यहाँ पर six K G multiply by rupees two, ये आपका आ गया कितना, ट्वेल्व, ठीक है। फिर आपका थ्री के जी, तो यहाँ पर three K G multiply by rupees two, ये आपका कितना आ गया, सिक्स, ठीक है। अब डायरेक्ट लेबर मिनट्स में गिवन है थर्टी मिनट्स, ठीक है, और हम पे करते हैं टेन पर आवर। तो देखिए थर्टी मिनट्स हैं, उसको अगर आपको आवर्स में कन्वर्ट करना है तो डिवाइड बाय सिक्सटी कर दीजिए, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा thirty divide by sixty, half an hour जो भी, और आपका रेट है रुपीज़ टेन पर आवर, तो ये आपका आ गया कितना, फाइव रुपीज़, ठीक है। इसके बाद फोर्टी फाइव मिनट्स, तो forty five divided by sixty multiply by ten, तो ये आपका कितना आ गया 7.5, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट है कितने, 60 मिनट्स, तो 60 डिवाइडेड बाय 60 मल्टीप्लाई बाय 10, ये पूरा वन आवर ही होता है, तो ये आपका आ गया कितना 10, ठीक है। तो ये आ गए आपकी डायरेक्ट लेबर बोलिए या बेटर वर्ड होगा डायरेक्ट वेजेस आपने जो पे करी, ठीक है। अब इसके बाद उसने क्या बोला, production overhead using direct labour hour rate. जो डायरेक्ट लेबर आवर रेट है उसके बेसिस पर हमें रिकवरी करनी है। तो चलिए डायरेक्ट लेबर आवर्स हमको निकालने हैं जिसके बेसिस पर हमें अपनी पूरी की पूरी रिकवरी करनी है, ठीक है। तो बड़े ध्यान से देखिए, वर्किंग नोट बनाते हैं इसके लिए। तीन प्रोडक्ट है हमारे पास, ए बी सी, कितने कितने यूनिट्स, 4000, 3000 और 1600। Computation of recovery rate for production overheads. अब देखिए, अब हमने देखा था यहाँ पर एक यूनिट बनने में 30 मिनट लगते हैं या 45 मिनट, यहाँ 60 minutes. So labour hour per unit, अगर हम पर यूनिट लेबर आवर देखें तो यहाँ आपके 30 मिनट लगते हैं, तो 30 divided by 60 this comes out to be 0.5 hours, yes और नो। यहाँ 45 divided by 60 this comes out to be 0.75 hours, और यहाँ पर 60 divided by 60 this comes out to be 1 hour, yes और नो। ये आप देखिए, ये आपके आ गए लेबर आवर पर यूनिट। तो टोटल लेबर आवर्स आपके कितने लगे, this will be 2000। देखिए ये आपका ए है, ये आपका बी है, तो this will be A multiply by B, ठीक है। फिर यहाँ आपके कितने लेबर आवर्स लगे देखिए, 3000 multiply by 0.75 comes out to be 2250, ठीक है। और यहाँ आपके कितना है 1600। तो अगर आप इसका टोटल करें तो 2000 plus 2250 plus 1600 comes out to be 5850 labour hours. तो अगर आप रिकवरी रेट निकालें, आपके ओवरहेड्स कितने थे, ओवरहेड्स थे सर हमारे 99450, तो 99450 डिवाइडेड बाय 5850, ठीक है। तो 99450 divided by 5850 comes out to rupees 17 per direct labour hour, ठीक है।
एक घंटे के डायरेक्ट लेबर आवर का सत्रह रुपये का रेट हमारा आ गया। तो अब यहाँ पर आइए, प्रोडक्शन ओवरहेड हमें रिकवर करने। देखिए यहाँ पर फिर कैसे रिकवर होंगे, थर्टी डिवाइडेड बाय सिक्सटी और सत्रह रुपये एक घंटे का रेट है, तो accordingly it will be eight point five. Again यहाँ पर आपका फोर्टी फाइव मिनट्स लगते हैं, पूरा टाइम तो लगता नहीं है, तो forty five divided by sixty multiply by seventeen कितना आता है, this comes out to be twelve point seven five, ठीक है। और यहाँ पे sixty divide by sixty multiply by seventeen comes out to be seventy, ठीक है। तो यहाँ आपका टोटल आ जाएगा, देखें कितना आता है, ये आपका आता है इक्कीस रुपये पचास पैसे, बत्तीस रुपये पच्चीस पैसे और थर्टी थ्री रुपीज़। तो देखिए बहुत सिंपल सा था, इसमें हमने ओवरहेड्स की रिकवरी सारी की सारी लेबर आवर्स के बेसिस पे करी, जो हमने ओवरहेड चैप्टर के अंदर सीखा भी था, ठीक है। और सब कुछ एकदम क्लियर इन्फॉर्मेशन गिवन थी, हमने कुछ इसमें नया नहीं सीखा। अब एबीसी कॉस्टिंग में देखो क्या है, ये ओवरहेड्स थे ninety nine four fifty, budgeted overheads were analysed into the following. वो कह रहा है कि जो नाइन्टी नाइन फोर फिफ्टी ओवरहेड्स है इसको एनालाइज किया गया तो पता लगा मटेरियल हैंडलिंग में हमारे इतने पैसे खर्च होते हैं, स्टोरेज कॉस्ट इतनी है और इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट इतनी है। आप तीनों का टोटल करिए, आप चेक करेंगे कि ये नाइन्टी नाइन थाउजेंड फोर फिफ्टी ही आ रही है, ठीक है। तो सबसे पहले उसने आपको ओवरहेड्स का बाइफर्केशन दिया, समझ में आई बात। उसके बाद आपने बोल, उसने बोला आपको the cost drivers identified for as follow. बड़े ध्यान से देखना, रियल क्वेश्चन अब शुरू होता है, क्योंकि अभी तक जो आपने किया वो आप ऑलरेडी मेरे साथ ओवरहेड चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं। बड़े ध्यान से, और इतना सा पार्ट आपने समझ लिया, एबीसी कॉस्टिंग खत्म, फ्री के मार्क्स है। The cost drivers identified were as follow. Material handling जो है वो है on the basis of weight of material handled, जितना मटेरियल हैंडल होता है उसके बेसिस पे। अब मैं आगे बढ़ने से पहले यहां आपको बता दूं, तीन प्रोडक्ट्स हैं एबीसी, यस और नो। अब यहां पर चार हज़ार यूनिट्स हैं, यहां तीन हज़ार यूनिट्स बनती हैं और यहां पे सोलह सौ यूनिट्स, हाँ या नो। ये इसमें एक यूनिट में चार केजी मटेरियल लगता है, यहाँ एक केजी में आ, एक यूनिट में सिक्स केजी मटेरियल लगता है और यहाँ थ्री केजी मटेरियल लगता है। तो टोटल मटेरियल जो टोटल मटेरियल लगता है यहाँ पर वो कितना है, सोलह हज़ार। यहाँ जो लगता है वो कितना है, अट्ठारह हज़ार, और यहाँ जो लगता है वो कितना है, अड़तालीस सौ। यस और नो। जो टोटल मटेरियल लगता है वो सोलह हज़ार के जी लगता है for A, for this eighteen thousand and for this forty eight hundred. यहाँ तक आपको बात समझ में आती है। अभी मैं आगे नहीं बढ़ रहा। Material handling on the basis of weight of material handled, तो टोटल मटेरियल जो हैंडल हुआ वो कितना हुआ बताओ, सोलह हज़ार जमा अठारह हज़ार, sixteen thousand plus eighteen thousand plus forty eight hundred, this comes out to be thirty eight thousand eight hundred K G. Yes और नो। तो अगर आप सिर्फ मटेरियल हैंडलिंग का रिकवरी रेट निकालें तो वो आपका क्या आता है, ये आता है आपका twenty nine one hundred divided by thirty eight thousand eight hundred, thirty eight thousand eight hundred, this comes out to be point seven five per KG. ये अभी सिर्फ किसका है, मटेरियल हैंडलिंग का। समझ में आया आपको? पक्का शो। नेक्स्ट उसने बोला है, बोला है आपको स्टोरेज कॉस्ट। अभी कुछ नोट मत करिए, अभी मैं बताऊंगा, पूरी प्रेजेंटेशन दिखाऊंगा। Number of batches of material, storage cost किसके बेसिस पे है, number of batches of material. अब बैचेस ऑफ मटेरियल ये क्या है सर, देखते हैं, चलो आगे। Electricity on the basis of number of machine operations, ये क्या है सर, ये तो आपने बता दिया। Now what is this, आगे पढ़ो। Data on cost drivers was as follow. For complete production batches of material A के दस, बी के पांच और सी के पंद्रह। ये बैचेस ऑफ मटेरियल तो कहीं चाहिए था मुझको, अरे ये रहा, देखो storage cost number of batches of material के बेसिस पर है, number of batches of material. और यहां पर उसने बता दिया बैचेस ऑफ मटेरियल ए में है दस, बी में है पांच और सी में कितने हैं पंद्रह। तो टोटल बैचेस कितने हो गए, टोटल बैचेस हो गए सर आपके दस जमा पाँच जमा पंद्रह, पंद्रह तीस बैचेस। यस और नो। और अगर आप देखें तो इसका फिर रिकवरी रेट जो आएगा वो आएगा कितना, इकतीस हजार दो सौ डिवाइडेड बाय थर्टी, 1040 पर बैच। अभी रफ में कर रहा हूं सब, फेयर करके दिखाऊंगा, घबराओ मत। Electricity on the basis of number of machine operations, okay, per unit of production. देखो यहां था फॉर कंप्लीट प्रोडक्शन, यहां पर यूनिट नहीं था। अगर यहां भी पर यूनिट होता तो फिर मैं 4000 से इंटू 10, 3000 इंटू 5, 1600 इंटू 15 करता। यहां क्या था, घुमा रहा था आपको। यहां देखो क्या लिखा हुआ है, कंप्लीट प्रोडक्शन। यहां क्या लिखा है, पर यूनिट। मतलब अब per unit of production number of machine operators 6 3 2। आ जाओ फिर ए बी सी, कितने यूनिट्स हैं, 4 3 16, 4000, 3000, 1600 पर यूनिट मशीन ऑपरेशंस। वो ऑपरेटर लिख दिया है, मेरे हिसाब से ऑपरेशंस होना चाहिए वो, ठीक है। ऊपर देखो ऑपरेशंस ही लिखा हुआ है, ठीक है, चलो उसमें हम नहीं जाते हम। 6 3 2 टोटल करो, क्योंकि भाई ओवरहेड्स जो हैं वो कोई एक यूनिट के लिए थोड़ी ना है, वो तो एंटायर प्रोडक्शन के लिए ना है। यहां तो कंप्लीट लिख दिया था उसने तो कोई दिक्कत नहीं आया, यहां पर पर यूनिट लिखा है तो I need to convert it. So this is 24,000, 9,000, 3200। So 24,000 plus 9,000 plus 3200 comes out to be 36,200 machine operations. तो अब रिकवरी रेट निकालो, इसका कितना आएगा, 39150 था, तो 39150 डिवाइडेड बाय 36200, तो this comes out to be 39150 divided by 36200, 1.082 पर मशीन ऑपरेशन, यही आएगा। बोलो हाँ या ना, पक्का श्योर। अब कुछ कुछ निकल तो गया, यहाँ पर केजी के बेसिस पे, यहाँ पर बैच के बेसिस पे, और यहाँ पर पर मशीन ऑपरेशन के बेसिस पे। क्या है, इसको कैसे इंप्लीमेंट करना है, आप ध्यान से देखिए। ये देखिए, statement showing costing as per activity based costing system, particulars A P C, ठीक है, ये आप स्ट्रेट लाइन डाल लो भाई, देखिए जो आपने ट्रेडिशनल कॉस्टिंग में डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट वेजेस लिया था वो आपका एब्सोल्युटली सेम रहेगा, 8 12 6 5 7.5 10। जो चेंज आएगा वो सिर्फ ओवरहेड की रिकवरी में। अब इस बार हमें ओवरहेड की रिकवरी तीन बेसिस पे करनी है, मटेरियल हैंडलिंग, स्टोरेज कॉस्ट और इलेक्ट्रिसिटी। अब ध्यान से देखिए, सबसे पहले जो आपने किया था उसको मैं प्रॉपर वर्किंग नोट फॉर्म में आपको दिखा रहा हूं। Computation of recovery rates of overhead under ABC system. सबसे पहले मटेरियल हैंडलिंग था, to be recovered on the basis of weight of material handled, ABC unit per KG total material अड़तीस आठ सौ KG total direct material to be handled per KG recovery rate आपका आ गया। जो आप रफ में कर रहे थे प्रॉपर वर्किंग नोट में ऐसे आपको दिखाना है। Storage cost to be recovered on the basis of number of batches of material, ऐसे आप एग्जाम में लिख के आए अच्छा रहेगा। तो ABC total batches 30 batches per batch आ गया, और same way electricity to be recovered on the basis of number of machine operations, ये हमने सारा निकाल लिया। तो इसको आप सबसे पहले नोट डाउन करिए, ये स्टेटमेंट बेशक आप बना लीजिए, उसके नीचे वर्किंग नोट के फॉर्म में ये आपको सारा नोट डाउन करना है, ठीक है। फटाफट करिए, फिर मैं बताता हूँ ये जो ब्लैंक कॉलम्स है ये कैसे फिल करने हैं फास्ट। चलिए देखिए, अब एक ही एक यूनिट बनाने में कितना मटेरियल लगता है आप देखो, चार के जी, यस और नो, और इसका रिकवरी रेट है 0.75 पर केजी। तो बताओ कैसे निकलेगा इसका, यहाँ पर 4 मल्टीप्लाई बाय 0.75, can I say rupees 3। Same way यहां पर कितना है 6 केजी, तो 6 इंटू 0.75, अरे भाई क्या हो रहा है, हाँ 6 इंटू 0.75 कितना आया देखिए, this comes out to be 4.5, yes और नो। इसके बाद यहां पर कितना था 3 केजी, तो 3 multiply by 0.75 comes out to be 2.25। समझ में आ गया? Sure. Storage cost on the basis of number of batches 1040 per batch. Wait, ध्यान से देखो, for complete production batches of material, for complete production batches of material 10, मतलब ये 4000 यूनिट्स को बनाने के लिए कितने बैचेस लगे 10, यस और नो। और पर बैच रिकवरी रेट है 1040 पर बैच, यस और नो। बड़े रिलैक्स होके सुनना भाई, 1040 पर बैच रिकवरी रेट है और 10 बैच फॉर प्रोडक्ट ए लगे, यस और नो। 10 बैच लगे हैं फॉर प्रोडक्ट ए, तो ए के खाते में कितना आ जाता है 1040, मल्टीप्लाई बाय 10, इतनी कॉस्टिंग आ जाती है। अरे भाई देखो ये पर बैच था 1040, यस और नो, और यहाँ उसने बताया है कि बैचेस ऑफ मटेरियल ए के केस में कितने हैं, 10, तो टोटल कॉस्टिंग ए को कितनी एलोकेट हुई, 1040 मल्टीप्लाई बाय 10, हाँ या ना, पक्का। और ए के यूनिट्स कितने बन रहे हैं, 4000, तो 1040 मल्टीप्लाई बाय 10 डिवाइडेड बाय 4000, तो पर यूनिट रेट इसका आ जाएगा। समझ में आ गया? Sure. 1040 multiply by 10 divided by 4000 comes out to be 2.6। फिर यहां पर अगेन 1040, अब यहां कितने बैचेस हैं देखो, यहां पे है 5 और प्रोडक्शन इज 3000, तो इंटू 5 डिवाइडेड बाय 3000। देखो देसी तरीका बताता हूं जो एकदम सरल हो। ICAI बुक उठा के देखो कितना मुश्किल बना रखा है। 1.733 समथिंग है, चलो इतना ही छोड़ देते हैं। 1040 मल्टीप्लाई बाय कितना था भाई, ओ 15 बैचेस और 1600 यूनिट्स, तो 1040 मल्टीप्लाई बाय 15 डिवाइडेड बाय 1600, 9.75, ठीक है। इसके बाद electricity on the basis of number of machine operation 1.082 पर मशीन ऑपरेशन। अब देखो 1.082 बोल तो दिया इसने, अब यहां देखो पर यूनिट ऑफ प्रोडक्शन, एक यूनिट प्रोडक्शन में 6 मशीन एक यूनिट में, और हमें पर यूनिट ही निकालना है तो उसको सिंपली 6 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। 1.082 multiply by 6 comes out to be 6.49 आ रहा है, तो 6.5 कर लेता हूं, ठीक है, समझ में आ रहा है। ऐसे ही 1.082 मल्टीप्लाई बाय कितना, 3, तो 1.082 multiply by 3 this comes out to be 3.246, so 3.25 ले लेते हैं। और यहाँ पर 1.082 मल्टीप्लाई बाय कितना, वेरी गुड 2, तो 1.082 multiply by 2 comes out to be 2.164, तो 2.16 ले लेते हैं, तो ये आपका टोटल आ जाएगा।
इसको हम निकालते हैं तो ये आपकी कॉस्टिंग आ गई पच्चीस रुपये दस पैसे, twenty eight point nine eight and thirty point one six. तो क्वेश्चन की requirement to statement showing the product cost of each product using the ABC approach, ठीक है, और यहाँ पर भी आपने निकाल लिया। What are the reasons for the difference in product cost under the two approaches? तो reason is very simple, because of the different recovery rates for the recovery of overheads, ठीक है, लिख दूं ये बात, चलो मैं यहाँ लिख देता हूँ। It is due to the different recovery rates used for absorption of overheads under two different system, ठीक है। तो देखिए एक क्वेश्चन आपने कर लिया, that is more than sufficient. और मैं आपको बता दूं ये सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इससे डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आ सकता, मैं आपको बता दूं पहले। तो इसको बहुत अच्छे से एक बार देख लीजिए, एक बार पूरा नोट डाउन करके अच्छे से देख लीजिए दोबारा, और मोर देन सफिशिएंट। इसी के साथ आपका एबीसी से ज़्यादा ध्यान नहीं लगाना, आने के चांसेस भी थोड़े रेयर हैं। आएगा तो एक ही क्वेश्चन इसी तरीके का सिमिलर, कोई उसमें प्लस माइनस नहीं हो सकता। आठ से बारह नंबर का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। Thank you. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। MST limited has collected the following data for two for two activities. It calculates activity cost rates based on the cost driver capacity. Activity, power, quality inspection, cost driver आपको गिवन है, कैपेसिटी गिवन है और कॉस्ट। तो देखिए पिछले क्वेश्चन की तरह इसमें आपको क्यूमुलेट करके टोटल करके निकालने की ज़रूरत नहीं है, रादर देन गिवन है कि दो लाख रुपए की कॉस्ट आती है और टोटल कैपेसिटी है फिफ्टी थाउजेंड किलोवाट आवर्स, तो आपका जो रिकवरी रेट आ जाता है पावर का वो आ जाता है सीधा सीधा फोर रुपीज़। पिछले क्वेश्चन में तो क्या था, ये सब हम निकाल रहे थे, ठीक है, पर किलोवाट आवर, ठीक है, पर हटा दो। फिर क्वालिटी इंस्पेक्शन में थ्री लाख है और टेन थाउजेंड इंस्पेक्शंस हैं, तो आपका आ जाता है कितना, थर्टी पर इंस्पेक्शन, ठीक है। तो बहुत आसान काम करती है। Company makes three product MST for the year ended this. The following consumption of cost drivers was reported. Product M में 10,000 kilowatt hours electricity power लगी और 3500 क्वालिटी इंस्पेक्शंस हुए। S में 20,000 किलोवाट आवर्स और 2500 क्वालिटी इंस्पेक्शंस हुए। T में 15,000 किलोवाट आवर्स और 3000 क्वालिटी इंस्पेक्शंस हुए। अब ध्यान से देखिएगा, इसका टोटल करिए जरा एक बार, 30 एंड 15, 45,000 आता है, जबकि इसका टोटल आप देखिए थ्री और three sixty five hundred and this comes out to be nine thousand. देखिए यहाँ पे फिफ्टी है जबकि यहाँ फोर्टी फाइव है, यहाँ टेन है जबकि यहाँ नाइन है, यहाँ टोटल मैच नहीं कर रहा, क्यों समझिए। देखिए जो कॉस्ट ड्राइवर है, ये जो फिगर है फिफ्टी थाउजेंड किलोवाट, ये एस्टिमेट की जाती है, इन द वेरी बिगनिंग, जैसे मैंने आपको ओवरहेड्स में भी बताया था कि वो हम बिगनिंग में ही एस्टिमेट कर लेते हैं कि कितनी पावर कंज्यूम हो सकती है, कितने क्वालिटी इंस्पेक्शंस हो सकते हैं, ठीक है। ये तो हमारी एस्टिमेट बेसिस की फिगर है कि हमने एस्टिमेट किया। जब एक्चुअल में हमने देखा तो हमारा एक्चुअल में हो सकता है कि वो कम या ज़्यादा यूज़ हो। तो देखिए किलोवाट आवर्स हमारे कम यूज़ हुए, क्वालिटी इंस्पेक्शंस भी हमारे उतने जितने हमने सोचे थे उतने हमारे नहीं लगे। अब देखिए निकालना क्या है, compute the cost allocated to each product from each activity. Cost allocated to each product from each activity. तो बहुत सिंपल है, इसके अंदर हमने रिकवरी रेट तो निकाल ही लिए फोर किलो वाट और थर्टी पर इंस्पेक्शन, यस और नो। तो देखिए statement of cost allocation to each product, तीन प्रोडक्ट है M S T, power, refer working note में बेसिकली वो रिकवरी रेट आप निकाल लेंगे, फोर रुपीज़ आएगा जो कि। तो यहाँ पर कितने किलो वाट लगे हैं, ten thousand, so ten thousand into four, ये आ गया आपका फोर्टी थाउजेंड। सेम वे उसमें ट्वेंटी थाउजेंड इंटू फोर और इसमें फिफ्टीन थाउजेंड इंटू फोर, ये जो आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ गिवन थी। सेम वे क्वालिटी इंस्पेक्शन का ये आप वर्किंग नोट में बना लेंगे अपने आप, ठीक है, बना लोगे ना पक्का शो। क्या लिखना है, जैसे पहले बताया था, computation of recovery rate, yes. उसके बाद यहाँ thirty five hundred into thirty, twenty five hundred into thirty और थ्री थाउजेंड इंटू थर्टी, ठीक है, ये आपने लिखा। तो ये आपका आ गया कितनी कितनी कॉस्ट एलोकेट हुई है, बेशक आप टोटल करना चाहें टोटल कर दीजिए, ठीक है। अब नेक्स्ट रिक्वायरमेंट क्या है, calculate the cost of unused capacity. Unused capacity की जो कॉस्ट है, देखिए यहाँ पर टोटल फोर्टी फाइव थाउजेंड यूज हुआ, जबकि हमने सोचा था फिफ्टी थाउजेंड, तो अनयूज्ड कितना है five thousand, so five thousand multiply by four. अरे भाई पचास हज़ार सोचा था, यूज़ कितना किया फोर्टी फाइव थाउजेंड ना, तो पाँच हज़ार अनयूज्ड है, तो पाँच हज़ार अनयूज्ड है तो मल्टीप्लाई बाय फोर कर दो, सिंपल। ये देखो computation of cost of unused power, इसने ऐसे निकाला है, ऐसे निकालो फाइव थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड माइनस, इसको छोड़ो, माइनस फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय फोर, ये कितना आ गया ट्वेंटी थाउजेंड। समझ में आया। सेम वे क्वालिटी इंस्पेक्शंस कितने सोचे थे टेन, हुए कितने नाइन, तो आप देखिए यहाँ पर ten thousand minus nine thousand multiply by thirty, वैसे भी कर सकते हैं और ऐसे भी ज़्यादा बेटर है, तो ये आ गया फिफ्टी, ठीक है। इसके बाद तीसरा, discuss the factors of management considers in choosing a capacity level to compute the budgeted fixed overhead rate. तो थ्योरी का एस्पेक्ट है, कौन कौन से फैक्टर्स कंसिडर होते हैं, तो प्रोडक्ट की कॉस्टिंग, कैपेसिटी, उसके प्राइसिंग डिसीजन, परफॉर्मेंस, ठीक है। कई बार ऐसी थ्योरी सिंपल सी पूछ ली जाती है, जस्ट एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, ठीक है। थ्योरी से याद आया मुझको थ्योरी को लेके जितना भी मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ उतना ही देखिए, और एंड में मैं आपको बताऊंगा कि जो थोड़ी सी अदर थ्योरी है वो हमें कैसे करनी है, उसके मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करूंगा, तो डोंट वरी अबाउट दैट। लेकिन फिलहाल जितना मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ इतना करना है। कॉस्टिंग की थ्योरी को लेके आपको कोई ज़्यादा अलग से वरी होने की ज़रूरत नहीं है। मेन तो प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी आती है, और जो प्योर थ्योरी है उसके लिए मैं आपको अलग से एंड में नोट्स सबसे एंड में प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। चलिए इसी बहाने ये भी बात हो गई हमारी, फटाफट इसको नोट कर लीजिए फास्ट, वर्किंग नोट अपने आप अच्छे से बनाना आप। चलिए अब एक बड़ा सा क्वेश्चन करते हैं। ABC limited manufacture two types of machinery equipment Y and Z, दो तरह के मशीन इक्विपमेंट बनाते हैं, and applies observes overhead on the basis of direct labour hours. तो ट्रेडिशनल कॉस्टिंग सिस्टम फॉलो कर रहे हैं। The budgeted overheads and the direct labour hours for the month are this, ये आप गिवन है प्लस ये आपके, तो सीधे आपका रिकवरी रेट आ जाएगा twelve four two five hundred divided by twenty thousand. ये उनका ट्रेडिशनल सिस्टम है। बजटेड प्रोडक्शन वॉल्यूम इसके इतने यूनिट्स, इसके इतने यूनिट्स, डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट आपको सीधी सीधी गिवन है। लेबर कॉस्ट थ्री आवर्स लगेंगे वन फिफ्टी पर आवर से वाई में, और एक्स में लगेंगे फोर आवर्स वन फिफ्टी पर आवर से, उसके भी आपको गिवन है। ABC limited overheads of this can be identified with three major activities. अब यहाँ से क्या शुरू हो गया आपका ABC, यहाँ पे क्या था आपका ट्रेडिशनल, समझ में आया? ट्रेडिशनल में तो सीधा रिकवरी रेट निकालेंगे, हाँ या ना, निकाल लूँ twelve four two five hundred divided by twenty thousand comes out to be six two point one two five per direct labour hour, ठीक है। तो इसमें अगर आप देखें तो यहाँ आपके तीन आवर्स लगते हैं वाई में और यहाँ पे आपके फोर आवर्स लगते हैं, तो वाई के केस में हो जाएगा three into sixty two point one two five और इसके केस में हो जाएगा four into sixty two point one two five, ठीक है। तो इंटू थ्री कितना one eighty six point three seven five और four into sixty two point one two five multiply by four, क्या हो रहा है टू फोर्टी एट पॉइंट फाइव, ये per unit overhead recovery rate आ जाएगा। Traditional activity based. Order processing में दो लाख दस हज़ार रुपये, मशीन प्रोसेसिंग में eight lakh seventy five thousand, product inspection में इतने। Three activities are driven from number of order process, machine hours worked and inspection hours. ये नंबर ऑफ ऑर्डर पे है, ये मशीन आवर्स वर्क पे है और ये इंस्पेक्शन पे है। द डेटा रेलिवेंट वो आपको गिवन है, वाई जेड मशीन, ये देखो कितनी अच्छी इन्फॉर्मेशन गिवन है, भगवान इसका भला करे, निकालना कुछ नहीं पड़ेगा, सीधे रिकवरी रेट निकाल सकते हैं। देखो ऑर्डर प्रोसेसिंग उसने बोला on the basis of number of order process, तो सीधे 600 ऑर्डर प्रोसेस हुए तो two lakh ten thousand divided by six hundred, दो लाख दस हज़ार डिवाइडेड बाय सिक्स हंड्रेड, तो ये आ गया आपका कितना, थ्री फिफ्टी पर ऑर्डर, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पर है आपका कितना, फिफ्टी थाउजेंड, तो eight lakh seventy five thousand divided by fifty thousand, ये इस तरीके से आप यहाँ पर स्पेस नहीं है, eight seventy five divided by fifty thousand करके आप इसका रेट निकाल दीजिए, सेवनटीन पॉइंट फाइव आ रहा है। और सेम वे यहाँ पर आप देखिए कितना है आपके one five seven five hundred on the basis of inspection hour, तो one five seven five hundred को आप डिवाइड कर देंगे फिफ्टीन थाउजेंड से, तो ये आपका आ जाएगा one five seven five hundred divided by fifteen thousand, this comes out to be ten point five. समझ में? तो इस तरीके से आपके सारे कॉस्ट निकल गए। Assuming use of direct labour hours to absorb apply overheads to production Y and Z, compute the unit manufacturing cost. Same activity based costing पे निकालनी है, अगले में रीजनिंग पूछी होगी। चलो तो इसकी दो स्टेटमेंट्स बनाते हैं। वर्किंग मैंने आपको रफली सारी बता दी है, तो सबसे पहले स्टार्ट करें। Overhead application base, direct labour hours, direct material cost given है तीन सौ, साढ़े चार सौ, देखिए three hundred as it is, four fifty as it is. Direct labour cost आप देखिए फोर फिफ्टी गिवन है एंड सिक्स हंड्रेड, वो आप एज it is लिख देंगे फोर फिफ्टी सिक्स हंड्रेड। और ये मैंने निकाल ही दिया था वन एटी सिक्स और टू फोर्टी एट पॉइंट फाइव, तो ये देखिए ये आपका आ गया। Pre determined rate, budgeted overheads divided by budgeted, इन्होंने तमीज़ से कर दिया थोड़ा सा, तो सिक्सटी टू पॉइंट वन टू five, और ये फिर आपका थ्री मल्टीप्लाई बाय sixty two point one two five, और ये फोर मल्टीप्लाई बाय sixty two point one two five, ठीक है। फिर इसके बाद on the basis of ABC, so order processing का दो लाख दस हज़ार six hundred recovery rate, same way इसका रिकवरी रेट और सेम वे इंस्पेक्शन का रिकवरी रेट, ये सुनो। फिर आ, इसकी हम शीट बनाते हैं, कॉस्ट शीट, ये आपका गिवन था एज इट इज़ रहेगा। Overhead, order processing, machine processing और इंस्पेक्शन। अब बड़े ध्यान से देखो, ऑर्डर प्रोसेसिंग के अंदर आपका कॉस्ट ड्राइवर कितना आया था, थ्री फिफ्टी पर ऑर्डर प्रोसेस्ड। बड़े ध्यान से समझना जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखो ए के केस में टोटल अगर आप देखें, ए के केस में कितने ऑर्डर होते हैं प्रोसेस, थ्री फिफ्टी, ये सुनो। अच्छा रेट भी थ्री फिफ्टी आ गया था, तो बड़े ध्यान से समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्री फिफ्टी ऑर्डर्स प्रोसेस होते हैं और रेट भी क्या है, थ्री फिफ्टी का।
पर ऑर्डर का, ठीक है, कंफ्यूज मत हो जाना, दोनों ही 350 है। डिवाइडेड बाय एक ही यूनिट्स बनती कितनी है आप देखो 2500, तो डिवाइडेड बाय 2500, तो ये आपका आ जाता है देखो 350 multiply by 350 divided by 2500 comes out to be 49। B के केस में आप देखिए कितने ऑर्डर्स प्रोसेस होते हैं, 250 ऑर्डर्स, पर ऑर्डर कॉस्टिंग कितनी है 350 पर ऑर्डर, हाँ या ना। और अगर मुझे इसे पर यूनिट करना है 3125 यूनिट्स बनती हैं, यस और नो, शो 250 ऑर्डर प्रोसेस हो रहे थे, 3125 यूनिट्स बनती हैं, तो इसको आप 3125 से बेटा डिवाइड कर दीजिए, तो ये आपका देखिए 250 multiply by 350 divided by 3125, this comes out to be 28। तो इसने यहाँ पर इस तरीके से कर दिया, मैं तो आपको एडवाइस करूँगा इसको आप छोड़िए, ये आप वर्किंग नोट बना लीजिएगा, ये 49 आएगा और ये आपका कितना आएगा 28, ठीक है। अब आते हैं मशीन प्रोसेसिंग के ऊपर। ये मशीन प्रोसेसिंग के अंदर रेट क्या आता है 17.50 पर मशीन आवर, यस और नो। अब प्रोडक्ट ए के केस में अगर आप देखें तो कितने मशीन आवर्स हैं 23,000, यस और no. So 23,000 multiply by 17.5 and again you will divide it by 2500, ठीक है। तो 23,000 multiply by 17.5 divided by 2500 comes out to be 161, ठीक है। Now for B 27,000 थे into 17.5 और यहाँ आपकी कितनी यूनिट्स हैं 3125, ठीक है। इसको आप प्रॉपर फेयर कर लीजिएगा, into 17.5 divided by 3125 comes out to be 151.2, ठीक है। तो ये आपका आ गया किसका, मशीन प्रोसेसिंग का, ठीक है, रिकवरी रेट। ये किसका आया था आपका, ऑर्डर प्रोसेसिंग का। तो इसको आप यहाँ लिख दीजिए 161 and here it will be 151.2। इसके बाद इंस्पेक्शन के लिए आ जाते हैं भाई, आपको कैसे छोड़ में ए आ, पर इंस्पेक्शन का रेट हमें गिवन है, यस और नो। तो देखते हैं यहाँ कितनी हुई थी, फोर थाउजेंड और eleven thousand. So four thousand into ten point five divided by 2500. So 4000 multiplied by 10.5 divided by 2500 comes out to be 16.8.
इसके बाद बी के केस में 11,000 मल्टीप्लाई बाय 10.5 मल्टीप्लाई बाय 3125, ठीक है। तो 11,000 divided multiply by 10.5 divided by 3125 comes out to be 36.96। तो ये आपका, आप टोटल कर लीजिए, अब आपका कितना आता है ये, एक बार इसको पूरा का पूरा, ये आपका आता है 976.8, ये 1266.16। तो आप इसे इस तरीके से करिए, ये प्रेजेंटेशन लेने की ज़रूरत नहीं है, खामखा आप कंफ्यूज हो जाएंगे। स्ट्रीम लाइन ही रखते हैं चीज़ों को, खामखा वेरियस प्रेजेंटेशन लेंगे तो दिक्कत आएगी। इसके बाद ABC limited selling prices are based heavily on cost. By using direct labour hours as per application base, calculate the amount of cost distortion under costed और over costed for each equipment. चलिए कोई दिक्कत नहीं है। पहले कॉस्टिंग ये आ रही थी वाई की, अब ये आ रही है, देखिए अब ये आई है ना 976, और पहले कितनी आ रही थी 936। वो कह रहा था कि आपको ये बताना है कि नए सिस्टम से हमारी कॉस्टिंग में क्या फ़र्क पड़ा है। तो पहले हमारी ये कॉस्टिंग आ रही थी, अब ये आ रही है, तो कहीं ना कहीं हमारी जो कॉस्टिंग है वो ज़्यादा आ रही है चालीस रुपये। इसमें हमारी कॉस्टिंग जो है वो कंपैरेटिवली कहीं ना कहीं बत्तीस रुपये चौंतीस पैसे कम आ रही है। तो ये माइनस और ये प्लस क्या दिखा रहा है, माइनस का मतलब है कि देखिए कॉस्टिंग अगर नए सिस्टम में हमारी इंक्रीज हो रही है, ठीक है, आप देखिए ना नए सिस्टम के अंदर हमारी जो कॉस्टिंग है वो लगभग इंक्रीज हो रही है चालीस रुपये बयालीस पैसे, तो कहीं ना कहीं इतने ही प्रॉफिट का हमारा नुकसान है। कॉस्ट डिसोर्शन, या आप ऐसे लिखो, ऐसे लिखो लॉस ऑफ प्रॉफिट, ठीक है, लॉस ऑफ प्रॉफिट ऐसे लिखिए, और यहाँ आपको बत्तीस रुपये चौंतीस पैसे नए मेथड के हिसाब से प्रॉफिट ज़्यादा देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये था आपका पूरा का पूरा Activity Based Costing. बस तीन क्वेश्चंस आप कर लीजिए जो आपके बुक के हैं, that is more than sufficient, इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। Thank you so much.